कौन सी बिमारिया है आखों की जो ज़्यादा तर देखी गई है काफी स्कूल में जाने वाले बच्चों को जो दृष्टी दोश है मायोपिया जिसको बोलते हैं वो कम हो रही है 2010 में 28% बच्चों को मायोपिया था भारत में जो की 2020 में बढ़के 34% हो गया है और 2050 में इसके 50% होने के चांसे से कि अगर बच्चों को आखों की बिमारी मायोपिया आएगा उनको ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड सही तरीके से नहीं दिखेगा पर एक सीरियस कर से क्या यह एक पैतरक बिमारी है अगर दोनों पेरेंट्स को मायोपिया है दोनों पेरेंट्स वाले बच्चों को मायोपिया होने के चांस दूसरे बच्चों के बज़ाए 6 टाइम्स ज्यादा है अगर चालिस से असी मिनट की आउटोर एक्टिविटी बच्चा कर लेता है तो 23 से 20 परसंट चांसे मायोपिया होने के कम हो जाते हैं नमस्कार D5 चैनल हिंदी देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ आज एक बार फिर हम जुड़े हैं डॉक्टर H.K. खरबंदा से डॉक्टर खरबंदा आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में एक स्टड़ी आयी है जिसके अनुसार भारत में काफी स्कूल में जाने वाले बच्चों को जो द्रिश्टी दोश है मायोपिया जिसको बोलते हैं जो दूर को देखने की हमारी आँखों की शमता है वो कम हो रही है अमूमन 20 फुट से लेके 40 फुट तक बिलकुल क्रिस्टिल क्लियर देखता है हमें लेकिन वो शमता कम हो रही है और उसके अगर हम डाटाज लें तो 2010 में 28% बच्चों को मायोपिया था भारत में जो की 2020 में बढ़के 34% हो गया है और 2050 में इसके 50% होने के चांसे हैं और अगर हमारे बच्चे और भारत जैसे आपको ग्याद है कि युवा प्रधान देश है काफी युवा 350 मिलियन हमारे भारत में 10 से 24 साल की उमर वाले बच्चे हैं तो युवा स्कूल के अगर बच्चों को आँखों की बिमारी मायोपिया आएगा उनको ब्लैक बॉर्ड या वाइट बॉर्ड सही तरीके से नहीं देखेगा तो एक सीरियस कंसर्ण जी इसमें पेरेंट्स का और टीचर्स का कितना रोल है क्या उनको पता चल पाता है कि बच्चे को मायोपिया हो गया है कई बार तो पता ही नहीं चल पाता उनको देखिए इसमें बड़ी क्लोज अबजर्वेशन की जरूरत है और पेरेंट्स से भी ज्यादा शायद टीचर्स की अबजर्वेशन की बच्चा सारा दिन स्कूल में रहता है तो स्कूल में अगर वो अपनी आँखों को ऐसे करके देखे या वो कहे कि मुझे मैम पहली सिट बेठा दीजे मुझे दूर से दिखता नहीं साफ या बच्चा इंटेलिजेंट है और वो काम खराब करना शुरू करते क्लास में परफार्मेंस उसकी डाउन चली जाए वैसे इंटेलिजेंट है लेकिन क्योंकि उसे दिखी नहीं रहा उसको कुछ समझ ही नहीं आ रहा बिलो एवरेज बेठी हैं तो यह अव्जर की अब्सरवेशन अगर टीचर को लगे कि बच्चा ऐसे करके ऐसे आँखें क्लोज करता है ऐसे करने से क्या हुता है जो आपय होगोरिया हो होता इसलिए बच्चे ऐसे करें, तो ये हमें एक observation रखनी पड़ेगी, प्लस ऐसा नहीं है कि economic strata से बच्चा आता है या नहीं आता, उससे इसका कोई फरक नहीं, इवन पॉन्वेंट स्कूल के बच्चों को भी मायोपिया बहुत अधिक देखा गया है, हाँ, एक बात और, अगर दोनों पेरेंट्स को मायोपिया है, तो बच्चों में उस दोनों पेरेंट्स वाले बच्चों को मायोपिया होने के चांस, दूसरे बच्चों के बज़ए छे टाइम्स ज्यादा हैं, जी, तो आपको मैं जैसे बता रहा हूँ, अगर है, बच्चा इन है, तो एक सला ये है कि शादी के वक्त जनम कुंडली मिलाने की विज़ाए अपनी आँखों की एनक मिलाएं दोनों को एनक नहीं लगी होनी चाहिए अगर दोनों को एनक लगी है तो आपका जो आने वाला सिबलिंग है जो बच्चा है आएगा उसमें 6 परतिशत 6 टाइम्स 60% ज्यादा चांसेज हैं कि बच्चे को मायवपिया हो और मायवपिया के बड़े कॉंसिक्वेंसेज हैं 18 साल की उमर तक हमारे मसल का साइज बढ़ता है और मायवपिया का प्रोग्रेस होता है उसको हम progressive myopia बोलते हैं बड़ा आसान जाच है 20 फुट हर स्कूलों की medical room में भी एक chart लगा होना चाहिए 20 फुट दूरी पे और उसका उपर से नीचे तक बच्चा एक आँख बंद करके हम उसको पढ़वा लें तो पता लग जाता है कोई टेस्ट की जरूरती इतना आसान टेस्ट है और आसान इलाज है या तो हम glasses दे दें जैसे मैंने लगाये हुए है या तो हम constant use ये फरक वंदरा जी हमें समझ आना पड़ेगा कि चालिस साल से पहले पहले हमें जो दरिश्टी दोश होता है वो दूर का होता है और चालिस के बाद जो होता है वो नजदीक का होता है बच्चे क्या है कि अपना काम इसमें मुश्किल यही आती है कि बच्चा ये जजज नहीं कर पाता कि मुझे दूर का दृष्टी दोश है, क्योंकि वो दिखता है कि मुझे सब किटाब साथ दिख रही है, लिखा ठीक जा रहा है, लैपटॉप ठीक दिख रहा है, मोबाइल ठीक दिख रहा है, सारे काम ठीक हो रहे हैं, नजदीक का बिल्कुर ठीक है, तीवी देखते हैं मु नहीं दिखेगा या वाइट बोर्ड नहीं दिखेगा यहां मुश्कले आएंगी अब यह चीजे बच्चा तो बच्चा है वह अबजर नहीं कर पाता तो टीचर्ज की जिम्मेदारी बनती है कि वह और एक बात अगर हम हर स्कूल में रूटीन स्क्रीनिंग आई स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग कर लें और जाज कर लें और एनक लगा दें वक्त रहते तो यह नंबर बढ़ेगा अठारा साल की उमर तक अधरवाइस बढ़ता है तो वहीं रुख जाएगा और यह कॉंस्टेंट यूज लगाना है कॉंस्टेंट यूज का मतलब है रात को सोते समय उतारिये और सुबह उटते ही लगानी है यह वर्ड अफ कॉशन है चालिस के बाद आपको एनक तब लग है मायूपिया जी हैश्टेंटि विमारी है अब मैंने आपको बताया कि ए यह हरीटिटी के साथ साथ अकर मदर और ऋफादर दोनों को मायोपिया है तो बच्चे को 60% चांसे जादा है अन्य बच्चों की अप। अच्छा मायोपिया होने के और यह आधुनिक्ता की देन है हम लोग लैप टॉप मोबाइल और इंडोर एक्टिविटीज का शिकार हो गए हैं बच्चा सुबह से लेके दुपहर तक स्कूल में होता है स्कूल से आगे खाना खाके उसको होमवर्क का बुखार तड़ जाता है होमवर्क के बाद उसने ट्विशन करना है बाहर वो जा ही नहीं पाता शाप को या तो वो टीवी देखता है या वो लैप्टाप पे है या मोबाइल पे है तो आउटडोर एक्टिविटीज बंद होने की वज़ए से यह मुश्किल अगर जो हमारी स्टडी हमने करी थी आल आई रिपीट 23 से 50 प्रतिशत मयोपिया होने के चांसे कम हो जाते हैं तो यह मयोपिया कोई दवाई नहीं है सिर्फ होमियोपैथिक में एक दवाई है जो प्रोग्रेसिव मयोपिया में हम देते हैं फाइसो स्टिगमा नाम की दवाई है वो भी नंबर बढ़ने से रोकती ह है लेकिं ठीक नहीं करती रिवर्स नहीं होता वरना मैंने अनक ना लगाई होती और आप अमूमन देखेंगे सभी जितने डॉक्टर्स भी खुद अनक लगाके रखते हैं तो इसका कोई रिवर्सल नहीं है इसका इलाज यही है कि हम इसकी इमेज ठीक कर लें अनक लगा ल से वो लो contact lenses use कर लें तो या contact lens लगाएं या एक तीसरा solution आ गया है वो लासिक laser है लासिक laser painless और needleless बिना कोई कट के बिना आख के अंदर जाए और बिना पेन के कुछ seconds की वो कहने को तो लासिक surgery बोली जाती है लेकिन वो सिर्फ laser की rays हम देते हैं और rays से यह permanent इसको ठीक कर लेते हैं हलांकि उसमें एक आवश्यक जांच ophthalmologist को करनी पड़ती है कि क्या उस बच्चे को कभी को स्क्विंट हुआ क्या उसकी कोई आई लेजी है क्या उसे कोई glaucoma है glaucoma होता है सफेद मोतिया या उसको को काला बिमारिया है मैं फिर से गिना देता हूं लेजी आई में एक आँख लेजी हो जाती है एक आँख से बच्चे को दिखता नहीं लेकिए एक से काम चल जाती है अब देखिए बगवान ने आखे बनाई हैं दोनों देखती हैं अगर एक बंद भी हो जाए फिर भी उतरा बच्चा एक आँख से देखता है एक से कम दिखता तो उसको बंद कर लेगा अगर कोई सी बच्चे में अन्यूजूल बिहेवियर मिलता है आँखों में देखने में तो उस पीचर को उसको आई के लिए रैफर करना चाहिए या स्कूलों में एक मेडिकल हैल्ट ऑफिसर हो जो महीने में एक बार हर बच्चे की जाज़ कर लेता है वैसे हैं प्रोवीजन है लेकिन भारत में संसदानों की कमी है डॉक्टर्स की कमी है पर कैपिटा डॉक्टर्स की रेशियो बहुत कम है तो इन मुश्किलों की वज़ा से हम इन चीज़ों पर नहीं पहुंच पाते और इसलिए मायोपिया बढ़ रहा है और एक हमारी एक्टिविटी इंडोर हो गई है प्लस न्यूट्रिशन का भी रोल है जंक फूट मैदा पास्ट फूट वो सब नैच्रल सी बात है अगर शरीर भी आखें भी शरीर का हिस्सा है तो आखें अगर शरीर खराब है तो आखें कि आपने बताया था कि लैंस लगवाते हैं सभी तो उसके लिए कोई खास उम्र के बाद लैंस लगवाना चाहिए या किसी भी उम्र में लगवाया जा सकता है देखिए अठारा से पहले लैंस नहीं लगवाने चाहिए क्योंकि अठारा तक आपका नंबर बढ़ेगा तो आपको प्लस बच्चे इतने सेंस्टिव नहीं होते अगर लेंस लगा है बाहर आंधी तुफान आ गया तो वह कंड घुस सकते हैं अंदर और अगर एक बार कंड घुस सकते हैं तो वह मुश्किल हो जाती है और लेंस लिए कारात को उतार के लेंस के फ्लूड में रखने प लेंस की अपनी ग्रेस है तो लेंस भी लगाये जा सकते हैं आज कल एक कॉस्मेटिक के अलावा कलर फुल आपने देखा होगा हर मुवीज में स्टार के आँखों की पुतले का रंग बदल जाता है तो वह इस पोजबल लेंस भी आते हैं हर रंग के लेंस और डिस्पोजब अगर देखिये हमें कुद्रत में आँखों के अंदर आशु क्यों दिये है वह आथों में अगर डल जाए कुछ गिर जाए तो आखें अपने आपको साफ करने के लिए टीर ग्लैंड्स होती है वह आशु आते हैं और उसको साफ कर देते हैं हम फिर भी बेवर्श्वी करते हैं कि हम जैसे ही आखों में कुछ डलता है तो उसको मलना शुरू कर जाते हैं पड़ी इंट्रेस्टिंग मैं आपको बात बताने लगा हूँ कि अगर हमारी इस आख में कुछ गिरा है बाहर से कुछ हवाई या कंड गिर गया तो हमारी दोनों आखों की जो मूव्मेंट है वो रिद्मिक है वो ठुदरत की देन है कि अगर इस आख में कुछ जला है सबोज यहां डल गया तो यहां यहां हमारा लैन्स है यह ब्लैक वाले हिस्से में हमने कभी कुछ नहीं करना है तो कि यहां कौर्णिया है यहां अगर हम मलेंगे तो यहां अलसर हो जाएगा तो अ अगर यहां तक लाएंगे तो इधर वाला कड़ अपने आप यहां पहुंँचाएगा और यहां पर आप इसको ऐसे इसी तरह अगर इस आख में खारिश है तो इसको इसको मालिश कीजिए तो इसको आराम मिल जाए तो यह एक कुगरत की देन है जिसके सहायता से हम foreign body बिना किसी injury के बिना किसी emergency के कौरियल अलसर से बचाते हुए हम निकाल से जी डॉक्टर खरबंदा कई बार लोग आखों के अंदर ड्रॉप डालने लगते हैं अगर कुछ चला जाता है तो भी ड्रॉप डालते हैं या फिर पानी से धो लेते हैं लेकिन क्या होता है कि वो ड्रॉप कई बार तो ठीक कर दे अभी आपने बताया कि आख को रब करा दूसरी आख को रब करा तो उस आख से कचरा साइड में आ जाएगा और फिर वो निकाल दो अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो क्या उनको उन ड्रॉप्स का इस्तमाल करना चाहिए जी बहुत अच्छा सवाल है बंदना जी देखिए अ कोई आई ड्रॉप आपको अवर दी काउंटर नहीं मिलता है यह सिंपल सा इंडिकेशन है कि हम अपनी मर्जी से आखों में दवाई नहीं डाल सकते हैं अंटिल अनलेस प्रेस्क्राइवड बाई डॉक्टर इट शूड नेवर बी यूज़ और अगर देखिए आखों में आपको तकलीब हाएगी तो सिंप्टम्स आएंगे आपकी आखें लाल दिखेंगी आपकी आखों से पानी चलने लगेगा हो सकता आपको जुकाम लगा उसकी वज़े से अलर्जी है वह बड़ा कॉमन है जुकाम की आप दवाई लेंगे या जुकाम अपने आप ठीक होगा लुपा तो आखेंगे ठीक हो जाएंगे तो आपका काम आपका काम नहीं है यह जज करना कि आपको दवाई डालनी है या नहीं डालनी है एक अमूमन बात है लोग सोचते हैं कि हम सुबह से बाहर मिट्टी में जाके आए हमारी आखें गंदी होगी हम इनको साफ करें तो व और प्रविजिए मैक्स अगर हमें लगता है कि आखें जल रही हैं बहुत परशाणी हो रही है तो आई वाश कप घ लिए जैसे शराब का पैग होता है उस शेश के होते हैं ऐई वाश कप्स पर मिलते हैं या कांज के या पलास्टिक के उनमें आप परफ का पानी ठंडा डाल दीजिए और उन दोनों आई वाश कप्स को ऐसे आखों पर लगा दीजिए उसको लगाते ही आपको 10 मिनिट में 15 मिनिट में आपकी आखें तरो ताजा हो जाएं या आपकी आखें बहुत थक गई हैं आप एक exercise करें आपकी आखें ठ आखें नजदीक लाना है यहां तक लाते हैं आपको यह डबल दिखने लगेगा जब डगल दिखने लगे अपिर वापस जाएंगे फिर आगे आएंगे यहां जैसे डबल दिखेंगा फिर वापस चले जाएंगे यह आप exercise कीजिए यह एक पामिंग exercise आती है पामिंग का मत मैंने सिर नहीं हिलाया और आख की पुतली हर डिरेक्शन में गुमा दी उपर नीचे लेफ्ट राइट एंड सर्कुल एंड रिवर सर्कुल यह आख की exercise है यह अगर आप करते रहेंगे तो आखें ठकावट नहीं आएगी आखें आपकी healthy रहेंगी और कुदरत की तरीके से हाँ आपको squint का ख्याल रखना है squint में क्या होता है दोनों आख की पुतलियों की movement अलग अलग है मैंने अब भी आपको बताया कि दोनों आखें रिद्मिक हैं हमारे अगर आप इस पुतली को देखते हैं तो यह अपने आप उड़ जाती है इसके लिए effort नहीं करना पड़ कि इदर देखें भेंगापन जिसको हम बोलते हैं भेंगापन इनक भी लग जाती है और किसी extreme rare cases में सर्चरी करानी पड़ती है लेजी आई होगी गलकोमा गलकोमा में आँख के अंदर का प्रेशर बढ़ जाता है जिसे हम काला मोतिया बोलते हैं उसमें दो तरह की आज हैं या तो प्रेशर कम करने के drops डालने पड़ेंगे आपको ताउमर और साल में एक बार आँखों की जाच करानी पड़ेगी या फर सर्चरी है उसमे बच्छों में नहीं होते तो सफेद मोतिया लेंस हमारा ट्रांस्पेरेंट है वह वाइट हो आम देखने से पता लग जाता है तो मेरे ख्याल से टीचर को अगर एक दिन आई स्पेशलिस्ट पूरी ट्रेनिंग दे तो टीचर बहुत बढ़िया काम कर सकते हैं आई के हर मरी इसको रेफर कर सकते हैं और एक गंभीर बिमारी होती है रेटीनल डिटैच्मेंट रेटीना जो हमारी आँका प्ड़दा है जिस पे हमारी इमेज बनती है वह अपने सर्फिस से डिटैच हो जाता है तो वह सीरियस मैटर है इन सारे कैसे देखो आँक और ब्रेन दोनों मोस सेंसिटेव और्गन ऑफ दो बाड़ी है लेकिन ब्रेन ढखा हुआ है तभी जो ब्रेन की स्कल है यह सबसे सकती है इसको पाटने के लिए हमें आरी इलेक्ट्रिक आरी का इस्तेमाल करना पड़ता है इतनी सकती है वह इसी लिए सकता है कि ब्रेन बहुत नाजुक है और एक्सरसाइज है वॉलेंटरी ब्लिंकिंग अरे घंटे बाद जब आप ठक जाते हैं तो कुछ देर वॉलेंटरी ब्लिंकिंग कर लिए वैसे तो अपने आप जब भी आख ठकेगी खुदी ब्लिंक कर लें या आपके सामने कोई आग आएगी कुछ आएगा कुछ भी दो हिससे दो सेकंड मिली सेकंड में यह रिफ्लेक्स काम करते हैं हमारे इतने शांदार रिफ्लेक्स कुद्रत ने बनाये हुए हैं तो आख अपने को बचाने में पूरी तरह कामेया के पेबल है सिरफ हमें कहां ख्याल रखना है अब दिवाली पे बहुत ज्यादा आई इ इंडस्ट्रियल आपने देखा वेल्टिंग करते हैं वकर अपने में शब्चम है लेकिन अगर आप हैजर्ड में जा रहे हैं तो आप कर लिए बात सिंपल झी ए दिवाली के टाइम पे आँख कवर के लिए और पानी की एक बाल्टी पास रख लिए अगर कुछ हो जाए त उसी वकद आँक में और मलना नहीं है आँक बंद करके आई के डॉक्टर के बाद आए ये सिंपल मेजर्स हैं जो आपको बचा सकते हैं लासिक लेजर देखिए अभी तक सिर्फ कॉस्मेटिक वेलियू उसकी है या एनक से बच सकते हैं ये उसकी फायदा है लेकिन उसमें भी हम एक रूटीन प्री चेक अप करते हैं कि इनसान फिट है उसको कोई और बिमारी तो नहीं कई बार ऐसा देखा गया है कि आपको अंडरलाइंग ग्लुकोमा है आपने लासिक लेजर कराया और ग्लुकोमा आपका सर्फेस पे आँए इन चीज़ों से आपको सेल्फ मेडिक नहीं करनी है अपने आप आखों में दवाई नहीं डालनी है प्रोग्रेसिव मायापिया से हम बत सकते हैं वरना रूटीन एक्सराइज कीजिए बाहर जाके आउट्डोर एक्टिविटीज कीजिए और यह आपकी आखें बिलकर हैंगी टीचर्स को अपना ट्रेंग करने ड या फिर दो ही टाइम करें देखिए ऐसा है इस एक्सराइज को करने में तीन या चार मिनट लगते हैं तो चार मिनट जब आप एक बना लें बातरूम जब गये हैं बातरूम में बैठे बैठे आप एक्सराइज कर लें दिन में दो या तीन बार है आप तीन बार अपने ए जुरूरत नहीं है ठीक है आप समय का सदूपयोग करें एक एक दो-दो मिनट लगता है और अगर किसी को मायवपिया है या इसको अंदेशा है कि मायवपिया शुरू हो गया है तो वो तो जरूर करें फिर यह रुप जाएगा देखिए यह एक्सरसाइज है मसल के वीकनेस की यह कंकेव लेंस होता है कंवेक्स लेंस होता है तो फ्रक्राइब लेंस लगते हैं इसके लिए जो बीच में से पतले होते हैं साइडों पर मोटे होते हैं तो कंकेव लेंस माइनस में पावर आती डायक्टर तो 0.25, 0.5, 0.75 उसके बाद एक नंबर और 8, 9, 10 नंबर तक, 10 नंबर तक इतना मोटा शिशा हो जाता है, मेरा नंबर 4 है, तो यह पतला शिशा है, तो मुझे भी बज़पन से लगी हो यह मायोपियां का मरीज हूं मैं, द तो नंबर खूब बढ़ गया, तब जाके लगा, जैसा कि आपने बताया कि पता ही नहीं चल पाता है, शुरू में की मायोपिया हुआ है क्या, तो इसके कोई सिम्टम जैसे आपने बताया थे कि सिम्टम सिर्फ एक बताया कि दिखना कम हो जाता है, उसमें भी कई बच्चे बता पाते हैं, कई बच्चे नहीं बता पाते हैं, इसके अलावा और कोई सिम्टम होते हैं, और कोई सिम्टम नहीं होते हैं, सिर्फ मैंने आपको बताया, इंसान ऐसे करके देख लेगा, कि शायद मुझे थोड़ा क्लियर दिख जाए, मसल ताकि नजदीक आ जाए, बच्चों को थोड़ा सा जानकारी हो, ये अवेरनेस अगर हम करेंगे, तो हम जल्दी पकड़ेंगे, जल्दी आनक लगेगी, तो उसमें आगे नहीं बढ़ेगा, लेकिन अगर हमारी डाइट अच्छी हो, पेरंट्स अपडेटेड हो, तो पहले ही पकड़ सकते हैं, और अगर आउटडोर हम एक्टिविटी अपनी दुबारा से वापिस दिन चर्या में शुमार कर लें, एक गंटा बाहर खेलें, एक गंटा हर बच्चे को आउटडोर एक्टिविटी करनी है, ये मस्ट होनी चाहिए, तो आपकी आँखें, आखों को स्वस्त रखने के लिए क् स्पेशली विटामिन एक बिमारी और है, रताउंधी बोलते हैं, नाइट ब्लाइडनेस, वो राज को कम दिखता है, वो वाइटमिन एक डेफिशेंसी से होती है, तो वाइटमिन ए रेटिनॉल नाम की गोलियां आती है, वो खानी जब पढ़ती है, या वाइटमिन एक ड् मस्ट हैं, हमारे immunization schedule में है, ताकि अगर वो डाइट ना भी लें, तो आखें बची रहें, ये प्रोग्राम है, ड्वाइचो की गाइडलाइन के अंडर वाइटमिन एक ड्राप्स दिये जाते हैं, तो वाइटमिन ए रिच फूड, ग्रीन, हर रंग का फूरूट, हर रंग क की सब्जी और बैलेंस डाइट, ये आप खाएं, तो आपकी आँखें स्वस्त रहें, जी, जो artificial tears use करते हैं, आखों से पानी निकालने के लिए वो नुकसान देया नहीं होता है, देखिए नहीं, वो सिर्फ actors के लिए इस्तेमाल होते हैं, glycerine use होती है, वो emotion पैदा करने, emotion तो खेर सोचके ही आएगी, लेकिन tears कहां से आएगे, tears तो इश्वर की दिन है, तो वो artificial tears use हो, वो कभी कभार use होते हैं, तो glycerine safe है, उसका कोई नुकसान देया, जी, लेकिर खरबंदा, आपने हमें बहुत जाना चाहिए, वो सिरफ film actors तक ही रखने चाहिए, गुलाब जल आखों के लिए बहुत अच्छा रहता है, क्या गुलाब जल का यूज करना चाहिए? जी, हाँ, गुलाब जल का इस्तेमाल किया जा सकता है, आःरुवेद में trifla का इस्तेमाल किया जा सकता है, trifla special आता है, आखों के लिए डालूट कर दे पर तरिफला का पानी बनाया जात सबसे अच्छा योग के साथ जब आप योगासन करते हैं तो उसके साथ साथ जब प्राणायाम करते हैं सुबसके साथ आई वाश कप में तरिफिला का पानी डाली और उससे आंखेंगे आप जाते जाते कोई संदेश देना चाहेंगे दर्शकों को जी हाँ संदेश एक है खुद दवाई नहीं डालनी है आखों को मलना नहीं है अगर कुछ गलती से गर जाए तो दूसरी आखों को मलिए साइड पे लाइए और निकाल लीजिए और अगर आपको आखी अगर बहुत थक जाते हैं रात को आई वाश कप से ठंडा पानी लगाएं और बैलेस पूटकाएं बस इतना करने की दुरूरत है बाकी आखों के बारे में खास तोर से आखों में कुछ चला जाए तो उसे किस तरह से निकाला जाए आप हमारे शो में शामिल हुए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सभी चैनल के दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपके भी कोई सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजेगा आपके सवालों को शामिल किया जाएगा अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए लिए नमाश्कार